हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं यहाँ पर बात करूंगा जो आपको यहाँ पर NAM vs USA के बीच में यहाँ पर T twenty I tri series का, यानी कि गाइस जो आपको नमीबिया वर्सेस यूएसए के बीच में T twenty I tri series का कल जो आपको थर्ड मैच खेला था देखिएगा गाइस, उसका हम यहाँ पर Dream 11 Team Prediction discuss करने वाले हैं। हर एक चीज़ गाइस आपको इस वीडियो में एकदम अच्छे से जानने को मिलेगा, ठीक है। दोनों टीम के हम हर एक प्लेयर का उनके टी ट्वेंटी आई करियर का भी स्टैट्स देखेंगे, साथ में गाइज यहाँ पर नमीबिया ने जो दो मैचेस खेले हैं अभी तक उसके भी हम स्टैट्स देखेंगे, और यूएसए ने भी गाइज यहाँ पर जो फर्स्ट मैच आज खेला है हम उसका भी स्टैट्स देखेंगे। और साथ में गाइज वीडियो में आपको कमाल की इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, तो आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहिएगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर गाइज ज्वाइन नहीं हुए हैं तो आपके लिए ज्वाइन करना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज इस मैच की जो फाइनल टीम अपडेट मिलेगी गाइज वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगी। तो आपको गाइज यहाँ पर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पर गाइज आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप उस लिंक पर क्लिक कर कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर पाएंगे, ठीक है। बाई चांस अगर लिंक काम नहीं करता है डिस्क्रिप्शन वाला तो आप अपने टेलीग्राम में जाइए और सिंपली सर्च करिए at the rate SK11expert capital letter में, तो गाइज़ आपको हमारा चैनल मिल जाएगा, जिसमें गाइज़ यहाँ पर 2800 लोग ज्वाइन हैं, तो आपको उस चैनल को जाकर ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। और टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करने का अगर मैं आपको एक बार इंपॉर्टेंस दिखा दूं गाइज, तो आज ही गाइज यहाँ पर आपको पता है नमीबिया और जर्सी का सेकेंड टी ट्वेंटी आई मैच था ट्राई सीरीज़ का, उसमें गाइज आपको जो मैंने फाइनल टीम यहाँ पर दी थी आप देख सकते हैं सेम टीम ही है जो मैंने आपको आज यहाँ पर फाइनल टीम प्रोवाइड की थी, उसी सेम टीम के साथ गाइज मैं खेला था। और आप मेरी रैंक देख लीजिए, ग्रैंड लीग में मेरी फोर्टीन रैंक आई है और साथ में मिनी जी एल में सारा जीता हूँ, ठीक है। तो ये गाइज आप देख सकते हैं आपके सामने रिजल्ट है, बहुत तगड़ी विनिंग हुई है। हमारे काफ़ी सारे मेंबर्स मिनी जीएल जीएल में काफ़ी तगड़ा रैंक लेकर आए हैं गाइज। तो ये फाइनल टीम की इंपॉर्टेंस है, इसलिए गाइज टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करना बिल्कुल भी ना भूलें। अब चलिए गाइज मैच के बारे में यहाँ पर मैं बात करता हूँ, सारा कुछ एकदम अच्छे से आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हम नमीबिया टीम के बारे में बात करेंगे, तो इनका पॉसिबल प्लेइंग इलेवन गाइज कुछ इस तरीके को देखने को मिल सकता है। अभी तक दो मैचेस नमीबिया ने खेले हैं, दोनों मैचेस नमीबिया की टीम जीती है, लेकिन गाइज उन्होंने चेंजेस दोनों मैचेस में किए हैं, ठीक है। वो अपने नए प्लेयर्स को टेस्ट कर रही है, ठीक है। तो इस मैच में अगेन आपको चेंजेस देखने को मिल सकता है। तो इनके लिए ओपनिंग पर क्रैग विलियम्स है, जो कि फर्स्ट मैच में फोर्टी किए इन्होंने और सेकेंड मैच में टेन। साथ में आते हैं डिवान लोकुक, जिन्होंने फर्स्ट मैच में ट्वेंटी नाइन किया और सेकंड में थर्टी फोर। फिर जैन निकोल लॉफ्टी ईटन है वन डाउन पर, फर्स्ट मैच में थर्टीन, सेकंड में ट्वेंटी फोर। फिर इनके कैप्टन सबसे मेन बैटर गरहड इरास्मस आते हैं टू डाउन, फर्स्ट मैच में इन्होंने एटीन किए, सेकंड में सेवेंटी टू किए और फर्स्ट मैच में गाइज इन्होंने एक ओवर भी डाला था जिसमें इनको कोई विकेट नहीं मिला था, ठीक है। फिर जैन फ्राइलिंग, इनको प्रमोशन मिला था गाइज, वैसे ऊपर डेविड वीसे इनसे ऊपर आ सकते हैं, ठीक है। नहीं तो अगर फ्राइलिंग का देखेंगे तो नौ रन इन्होंने किए, ठीक है, और साथ में तीन ओवर की बॉलिंग में इनको दो विकेट मिला। फिर डेविड वीसे हैं जो कि दोनों मैच में बहुत तगड़ा खेले, बहुत तगड़ी फिनिशिंग की है। फर्स्ट मैच में fifty five not out, second match में फोर्टी फाइव नॉट आउट, और गाइस दोनों मैचेस में टोटल इन्होंने आठ ओवर की बॉलिंग की है और जिसमें इनको दो विकेट मिला है। फिर लोहान लावले है, ठीक है। इनके विकेट कीपर जिनको बैटिंग करने का मौका नहीं मिला आज के मैच में, हो सकता है इनकी जगह पर जेन ग्रीन जो फर्स्ट मैच में बहुत अच्छा खेले थे और इनके रेगुलर विकेट कीपर भी हैं जिन्होंने थर्टी नॉट आउट किए थे, ये आ जाए टीम में, ठीक है। फिर ट्रम्पल मैन है इनके फास्ट बॉलर, अभी तक दोनों मैचेस में टोटल आठ ओवर की बॉलिंग की है और जिनमें इनको चार विकेट मिला है। फिर बर्नर्ड स्कूल्स है टीम के सबसे मेन स्पिनर, सात ओवर की बॉलिंग में इनको तीन विकेट मिला है। फिर पाइकी वाई फ्रांस है जिन्होंने मात्र एक ओवर की बॉलिंग की और इनको कोई विकेट नहीं मिला। फिर टी लुंगा मनी है जिन्होंने तीन ओवर की बॉलिंग की और इनको भी कोई विकेट नहीं मिला, ठीक है। तो ये गाइज पॉसिबल प्लेइंग आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन यहाँ पर अगर मैं चेंजेस की बात करूँ तो मे बी लोहान की जगह पर जैन ग्रीन आ सकते हैं। साथ में गाइज अभी तक जोनाथन स्मिथ जो टीम के सबसे मेन ऑलराउंडर हैं, इनको मौका नहीं मिला है तो मे बी कल भी कल ये खेल सकते हैं, ठीक है। और नहीं तो गाइज यहाँ पर ये जो दो प्लेयर हैं पाइकी वाई फ्रांस एंड टी लुंगा मनी, ये दोनों रिस्की बन सकते हैं, इनकी जगह पर मेरे हिसाब से सी कॉन्गो आ सकते हैं टीम में, ठीक है। और भी गाइज अगर टीम किसी को मौका देना चाहे तो दे सकती है, ठीक है। तो ये जो तीन स्पॉट है आप इनका ध्यान रखिएगा, ये तीनों थोड़े रिस्की प्लेयर्स हैं और सभी मुझे लगता है खेलनी चाहिए, ठीक है। अब देखते हैं टीम क्या करती है, ये टीम चेंजेस कर रही है तो ये बात का गाइज आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये गाइज हमने दोनों मैचेस का यहाँ पर स्टैट्स देख लिया। अब गाइज अगर आपको टी ट्वेंटी आई करियर का स्टैट्स देखना हो नमीबिया के प्लेयर्स का तो आप देख सकते हैं आपके सामने है हर एक प्लेयर का गाइज आपके पास स्टैट्स है, ठीक है। कोई भी अगर आपको नया प्लेयर खेलता दिखता है जैसे जे जे स्मिथ खेलते हैं तो आप उनका स्टैट्स देख सकते हैं, बहुत तगड़ा बैटिंग बॉलिंग दोनों से। स्टीफन बार्ड खेलते हैं, आप उनका स्टैट्स देख सकते हैं कितना तगड़ा है, ठीक है। तो हर एक प्लेयर का गाइज स्टैट्स है, कोई भी अगर आपको नया प्लेयर खेलता दिखता है तो आप सिंपली यहाँ से देखकर उनके बारे में जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। ये ऑलरेडी मैं आपको दो वीडियो में एक्सप्लेन कर चुका हूँ तो यहाँ पर मैं टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, मैं आगे बढ़ता हूँ गाइज। अब यहाँ पर हम यूएसए टीम पर आते हैं तो यूएसए ने गाइज यहाँ पर काफ़ी इंप्रेसिव बैटिंग की आज नमीबिया के खिलाफ, 200 से ज़्यादा रन किए, लेकिन जो इनके बॉलर्स हैं उनका परफॉर्मेंस बहुत ख़राब था जिसके चलते टीम हार गई। इनका अगर मैं पॉसिबल प्लेइंग इलेवन देखूं तो इनके लिए स्टीवन टेलर ने ओपनिंग किए और 16 रन इन्होंने किए गाइस, साथ में दो ओवर की बॉलिंग में इनको एक विकेट भी मिला। इनके साथ में आए मोनांक पटेल जो कि हमारे लिए गेम चेंजर थे, इनका सिलेक्शन बहुत कम था, हमने पिक किया था और गाइस 50 रनों की कमाल की पारी इन्होंने खेली। फिर एरन जोन्स आए, ये भी हमारे पास थे, वन डाउन आए, ये तो सभी के पास थे वैसे गाइस, 47 रन भी इन्होंने किए, साथ में दो ओवर की बॉलिंग में इनको विकेट भी मिला। फिर गाइस हमारे ट्रम्प कार्ड प्लेयर आए जसकरण मल्होत्रा, जिनको मैंने वीडियो टीम में नहीं लिया था लेकिन आज फाइनल टीम में मैंने लिया था और बहुत अच्छा खेले गाइस, 42 इन्होंने किए, ठीक है। फिर गजानंद सिंह यहाँ पर थ्री डाउन पर 21 not out, Marty Kane seven और उसके अलावा सुशांत मोदानी जो कि बैटर हैं, इनकी बैटिंग नहीं आई। वत्सल बघेला तीन ओवर की बॉलिंग में कोई विकेट नहीं, महंगे भी गए। यासिन मोहम्मद टीम के लेग स्पिनर चार ओवर की बॉलिंग में छत्तीस रन देकर एक विकेट। अली खान चार ओवर की बॉलिंग में छत्तीस रन देकर एक विकेट।
सौरभ नेत्रावलकर बहुत महंगे गए, चार ओवर में उनचास रन दिए और कोई विकेट नहीं मिला, ठीक है। मेरे लिए सरप्राइजिंग था गाइस कि यहाँ पर निसर्ग पटेल नहीं खेले, जो इस टीम के टॉप विकेट टेकर हैं टी ट्वेंटी आई मैचेस में। अभी नीचे आप स्टैट्स देखेंगे तो आपको पता चलेगा। होपफुली टीम इस मैच में इनको खिलाएगी वत्सल वघेला की जगह पर। साथ में टीम के पास रस्सी थिरोन भी है, काफ़ी अच्छे फास्ट बॉलर, और कैमरन स्टीवनसन भी हैं, काफ़ी अच्छे फास्ट बॉलर, ठीक है। तो मेरे हिसाब से यूएसए के टीम में भी गाइस आपको चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। मेरे हिसाब से निसर्ग पटेल के खेलने के हाई चांसेस हैं वत्सल वघेला की जगह पर, और मे बी गाइस अगर टीम चाहे तो थिरोन और स्टीवनसन में से भी किसी को मौका दे सकती है, ठीक है। तो ये बात का गाइस आप ध्यान रखिएगा। अब गाइस मैं आपको यूएसए के भी यहाँ पर सभी प्लेयर्स के टी ट्वेंटी आई करियर का स्टैट्स दिखा देता हूँ। तो ये गाइस आपके सामने है यूएसए के हर एक प्लेयर का टी ट्वेंटी आई करियर का स्टैट्स। यहाँ पर गाइज आप देख सकते हैं, ठीक है, ये रन्स का है और ये गाइज विकेट्स का है। यहाँ पर अगर आपको कोई नया प्लेयर खेलता दिखता है जैसे निसर्ग पटेल, तो आप उनका स्टैट्स देख सकते हैं, ठीक है। बाई चांस अगर थिरोन आपको खेलते दिखते हैं तो आप उनका स्टैट्स देख सकते हैं। यहाँ पर गाइज आपको हर एक प्लेयर का स्टैट्स मिल जाएगा, तो आप ईजिली सभी प्लेयर्स के बारे में गाइज जान पाएंगे, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर सारा डेटा इस मैच के रिलेटेड जो कि आपके लिए जानना ज़रूरी था, सारा गाइज मैंने एकदम अच्छे से आपको बता दिया है। और गाइज ये सारा डेटा कलेक्ट करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। तो प्लीज़ गाइज आप सभी लोग जितना ज़्यादा हो सके इस वीडियो को लाइक करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं आपके लिए रेगुलर वीडियोज़ बना पाऊँ, ठीक है। और साथ में हो सके तो वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। और गाइज अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ऑन कर लें ताकि आप आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिस ना कर सकें। अब चलिए गाइज़ यहाँ पर हम अपनी टीम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले गाइज यहाँ पर हम विकेट कीपर सेक्शन पर आएंगे। यहाँ पर आपको एम पटेल दिख जाएंगे, जो कि मेरे हिसाब से आपके लिए स्मॉल लीग के लिए सबसे बेस्ट चॉइस है, तो आप इनके साथ ही जाइए सिंपली गाइज, जो कि आपको ओपनिंग पर मिल जाएंगे, ठीक है। यूएसए टीम के कैप्टन भी हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, ठीक है, तो इनके साथ ही आप जाइए। और यहाँ पर एल लाउडनेस को मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा अगर खेलते हैं तो, और जैन लिको लॉफ्टी ईटन को भी मैं गाइज रिकमेंड नहीं करूँगा, ठीक है। यहाँ पर अगर जैन ग्रीन खेलते हैं तो आप उनको ग्रैंड लीग में कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम बैटर सेक्शन पर आते हैं गाइस, जहाँ पर एरन जॉन्स को मैं टीम में लूंगा, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, ठीक है। पहले मैच में काफ़ी तगड़ा खेले, साथ में बॉलिंग भी की, विकेट भी मिला, तो बहुत इंपॉर्टेंट पिक है गाइस। सुशांत मोदानी की ज़्यादा बैटिंग आई नहीं, तो इनको मैं रिकमेंड करूंगा नहीं, ठीक है। यहाँ पर फिर आपके पास ऑप्शन में क्रैग विलियम्स है, जो कि ओपनिंग पर है और नमीबिया के काफ़ी एक्सपीरियंस बैटर हैं, तो मैं इनको भी टीम में ज़रूर रखूंगा। फिर गाइज यहाँ पर हमें एक और बैटर टीम में लेना है, वैसे चाहे तो आप दो भी ले सकते हैं, लेकिन मैं एक ही एक ही लूँगा। तो आपके पास जी सिंह ऑप्शन है, जो कि थोड़े नीचे आते हैं, फिनिशिंग के लिए जाने जाते हैं, तो आप इनको ग्रैंड लीग में ट्राई करिएगा। जसकरण मल्होत्रा मेरे फेवरेट प्लेयर में से एक, अभी रिसेंट में छः बॉल पर छः छक्के भी इन्होंने लगाया था ओडीआई मैच में, ठीक है, मुझे याद है। इनका ओडीआई करियर का स्टैट्स बहुत तगड़ा है, टी ट्वेंटी में अभी तक उतना अच्छा नहीं कर पाए हैं, लेकिन गाइज फर्स्ट मैच काफ़ी तगड़ा खेले, तो आप इनको ले सकते हैं जो कि आपको मिडल ऑर्डर में मिल जाएंगे। और नहीं तो गाइज यहाँ पर डी लाकोक को ले सकते हैं जो कि ओपनिंग पर है और दोनों मैच में काफ़ी इंप्रेसिव रहे, ठीक है। तो दो ऑप्शन है, आप दोनों को भी ले सकते हैं, लेकिन मैं अभी के लिए जसकरण मल्होत्रा के साथ जा रहा हूँ। आपको यहाँ पर डी लाकोक चाहिए तो आप उनके साथ भी गाइज जा सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन पर आते हैं गाइज, जहाँ पर वीसे, स्टीवन टेलर, गरहड मरवे इरास्मस, ये तीनों इंपॉर्टेंट पिक्स हैं, तो इन इन तीनों को हम सबसे पहले ले लेते हैं। यहाँ पर जी मरवे इरास्मस ज़्यादा बैटिंग ही करेंगे, बॉलिंग कम डालते हैं, लेकिन वीसे और टेलर आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट्स देंगे, ठीक है। और दोनों टीम के सबसे मेन ऑलराउंडर्स है। फिर नीचे आते हैं गाइस, यहाँ पर नेक्स्ट मैं यहाँ पर जैन फ्राइलिंग को लूँगा, ठीक है, जिनका भी सिलेक्शन अभी तो कम ही है, लेकिन टीम के बहुत इंपॉर्टेंट फास्ट बॉलर हैं, टीम के टॉप विकेट टेकर हैं गाइस टी ट्वेंटी I matches में, ठीक है। अभी आपने स्टार्ट्स देखा होगा और फर्स्ट मैच में भी इंप्रेसिव थे, दो विकेट इनको मिला, डेथ में बॉलिंग कराने आते हैं, साथ में गाइस रन्स भी कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं इनको लूँगा ज़रूर, काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे। उसके अलावा गाइज यहाँ पर अगर जे जे स्मिथ और निसर्ग पटेल खेल गए तो ये दोनों भी क्वालिटी ऑलराउंडर्स हैं, तो आप इनका ध्यान रखिएगा। जे जे स्मिथ अगर खेल गए तो, तो इनको तो स्मॉल लीग में लेना ही पड़ेगा। निसर्ग पटेल अगर गाइज खेलते हैं तो अगर आप स्मॉल लीग टीम में ट्राई नहीं कर पाते हैं तो ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करिएगा, ठीक है। काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है, बॉलिंग ऑलराउंडर, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और मुझे लग रहा है गाइज इस मैच में निसर्ग पटेल खेल भी सकते हैं, उनके हाई चांसेस है, ठीक है, ये बात का ध्यान रखिएगा। फिर एम केन है जिनको मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा, एच वाई फ्रांस को भी मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूंगा। अब आते हैं बॉलिंग सेक्शन पर गाइज, जहां पर सबसे पहले मैं अली खान को लूंगा जो कि यूएसए के सबसे मेन फास्ट बॉलर हैं, ठीक है, जिनको आपने सीपीएल में भी खेलते देखा होगा, ठीक है, और साथ में आईपीएल में भी आए हैं, अभी तक मौका नहीं मिला आईपीएल में, लेकिन काफ़ी अच्छे फास्ट बॉलर है, विकेट टेकन है गाइज, ठीक है, तो इनको लेना बनता ही है। फिर मैं ट्रम्पल मैन को लूंगा जो कि नमीबिया के सबसे मेन फास्ट बॉलर है, और साथ में मैं लूंगा बर्नार्ड स्कूल्स को जो कि नमीबिया के सबसे इंप्रेसिव स्पिनर है, ठीक है, सबसे मेन स्पिनर है गाइस, और दोनों मैचेस में इनकी बॉलिंग बहुत कमाल रही है, ठीक है, तो इन दोनों को मैं लूँगा। यहाँ पर गाइस और ऑप्शन की मैं बात करूँ तो एस नेट्रावालकर काफ़ी एक्सपीरियंस फास्ट बॉलर हैं, तो आप इनको ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर सकते हैं। ओडीआई करियर का स्टैट्स इनका बहुत तगड़ा है। रस्टी थिरोन खेलते हैं तो काफ़ी अच्छे फास्ट बॉलर हैं, अभी आपने देखा टी ट्वेंटी I का इनका स्टैट्स काफ़ी तगड़ा था, तो इनका ध्यान रखिएगा, अगर खेलते हैं तो काफ़ी अच्छे डिफरेंशियल पिक बनेंगे। फिर नीचे से गाइज यहाँ पर मैं बात करूँ तो Y Mohammed grand league pick है आपके लिए, ठीक है, लेग स्पिनर है और आपको पता है गाइज लेग स्पिनर हमेशा गेम चेंज कर सकता है, ठीक है, तो आप इनका ध्यान रखिएगा, ये आपके लिए यहाँ पर ग्रैंड लीग के मस्ट पिक है, ठीक है। अगर आप स्मॉल लीग में भी रिस्क लेकर खेलना चाहते हैं तो आप इनको ट्राई कर सकते हैं गाइज, ठीक है, और मैं ज़्यादा प्लेयर किसी को सजेस्ट नहीं करूँगा, ठीक है। तो ये गाइज बनता है अभी के लिए टीम का प्रीव्यू। इसमें अगर मैं सीवीसी के बेस्ट ऑप्शन की बात करूँ तो यहाँ पर जो आपको यहाँ पर ऑलराउंडर्स देखने को मिल रहे हैं, David Wiese, Steven Taylor, जी मर्वे इरास्मस, यही तीनों मेरे हिसाब से आपके लिए सबसे बेस्ट गाइस सीवीसी के ऑप्शन है स्मॉल लीग के लिए, ठीक है। ग्रैंड लीग के लिए आपके पास जैन फ्राइलिंक है, ठीक है, और साथ में गाइस यहाँ पर है आपके पास एरन जोन्स, ठीक है। ये दोनों आपके लिए ग्रैंड लीग के सीवीसी के ऑप्शन है, ठीक है। अगर आप मुझसे पूछेंगे गाइस तो मेरे यहाँ पर कैप्टन है डेविड वीसे और वाइस कैप्टन में काफ़ी कंफ्यूज था कंफ्यूज था कि मैं जी मर्वे इरास्मस को करूँ या फिर स्टीवन टेलर को, लेकिन मैं अभी के लिए जी मर्वे इरास्मस के साथ ही जा रहा हूँ गाइस, ठीक है। आप चाहे तो स्टीवन टेलर के साथ ही जा सकते हैं। मिनी जीएल और जीएल में फ्राइलिंग को एज अ सीवीसी जरूर से ज़रूर ट्राई करिएगा, काफ़ी अच्छे वो आपके लिए ऑप्शन बनेंगे। साथ में एरन जोन्स को भी आप ट्राई कर सकते हैं गाइस, ठीक है। तो ये गाइस बनता है अभी के लिए टीम का प्रीव्यू। इसमें डेफिनेटली 100% टीम में चेंजेस होने वाली है। फाइनल टीम अपडेट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। सो गाइस टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप उस लिंक पर क्लिक कर कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं गाइस, ठीक है। फाइनल टीम अपडेट आपको वहाँ पर मिल जाएगी। वैसे गाइस मैं आपको टीम कॉपी पेस्ट करना कभी भी रिकमेंड नहीं करता हूँ, फिर भी आप एक बार मेरी फाइनल टीम जरूर देख लीजिएगा, उससे आइडिया लेकर आप खुद का डिसीजन ले सकते हैं और बेस्ट से बेस्ट कर सकते हैं। तो बस गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही। होपफुली वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ में गाइस आप वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। और गाइस अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी ऑन कर ले ताकि आप आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिस ना कर सकें। तो बहुत जल्द गाइस मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।